सब्सक्राइब करें हमारे आयरवेदी कुप चार्ट चैनल को और बेल आइकन को दबा दे हमारे नए अपडेट पाने के लिए दोस्तों महदी के बारे में आप सब लोग जानते हैं शादी के मौके पर किसी तिवहार के मौके पर या फिर खुशी के मौके पर अक्सर हम उसे लगाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं महदी का उपयोग करके हम और अपनी कई सारी बिमारियों को दूर कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं से कुछ प्रयोग जिसे करके हम कई सारी गंभीर बिमारियों से चुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहला है महदी गर्मी के दिनों में बहुत ही उपयोगी होती है। जिन लोगों के पैरों में गर्मी में जरन होती हैं उनको महदी पीस कर लगाने से लाब मिलता है। महदी के पत्ते, आमले, थोड़ी सी नील, दूद में पीस कर बालों में लगाएं, एक घंटे बाद पानी से धोलें, सक्खित बाल काले हो जाएंगे। गर्मी में पीठ वर गले तथा शरीर की तचा पर छोटी छोटी घंटे लगाएं होनी लगती हैं, जो महदी के लेप से मिट जाती हैं। महदी उबाल कर उसके पानी से होड़े फुनसी वाले भागों पर या फिर अंगोपोल होने से लाब मिलता है। मौसूरों के ऐसे ही असाध्य रोगों के लिए जो दूसरी दवा से नौ मिटते हो, महदी के पत्तों को उबाले हो पानी के साथ कुल्ला करने से मिट जाते हैं। महदी के पानी से कुल्ला करने से या पत्तों को मुँ में रखकर चबाने से मुँ के छाले मिटते हैं। रात में मेहदी स्वच्छ पानी से भिगो कर उसे च्छान कर उसका पानी पीने से एलर्जी ठीक होती है। इससे विजादिय द्रव बाहर निकलता है। High Blood Pressure के रोगियों को पेरोवा हथेलियों पर मेहदी का लेप करना चाहिए। मेहदी के फूल भी बड़ी गर्मी कम करते हैं। तो दोस्तों ये थे मेहदी के कुछ उप्योग और कुछ इसके फायदे जानकारी अगर आपको अच्छे लगें तो लाइक और शेयर जरूर करते हैं। धन्यवादे।